नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे saanp ke kechuli से होने वाले तीन ऐसे फायदे के बारे में जिसे जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। दोस्तों, इस संसार में जो भी चीज़ है, हर चीज़ का कोई ना कोई विशेष कारण और प्रयोग होता है। इसी तरह से saanp ke kechuli का भी प्रयोग आयुर्वेद और vaastu शास्त्र में तीन तरह से लाभकारी होता है, ये बताया गया है। तो पहला है, अगर घर का कोई भी मेंबर नींद में बहुत ज़्यादा बड़बड़ाता है या फिर अचानक चीख कर नींद से उठ जाता है या फिर किसी भी तरह के नेगेटिव एनर्जी का शिकार है, तो ऐसे इंसान को saanp ki kechuli को चांदी के ताबीज़ में डालकर अगर उस इंसान के गले में आप पहनाते हैं, उसे धारण करवाते हैं, तो उसकी ये समस्या जो है ये दूर हो जाती है। दूसरा, आयुर्वेद के अनुसार saanp ke kechuli को सूती कपड़े में लपेटकर आंखों की सिकाई करने से आंखों पर लगा चश्मा भी उतर जाता है। इसके इतने फ़ायदे हैं। और तीसरा जो सबसे खास है, सबसे महत्वपूर्ण है, सबसे अहम है, वो ये है कि saanp ki kechuli को लाल रंग के कपड़े में लपेटकर जहां आप धन रखते हैं, फिर चाहे तिजोरी में हो, अलमारी के लॉकर में हो, बक्से में हो, जहां भी आप धन रखते हैं वहां पे इसे आप रख दीजिए। आपके धन में वृद्धि होने लगेगी। आपके जीवन में अगर अब तक धन की कमी चल रही है, धन की तंगी चल रही है, धन रिलेटेड प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, तो वो दूर हो जाएंगे। इन शॉर्ट, धन की समस्या आपके जीवन से ख़त्म हो जाती है। तो ये तीन बहुत ही बड़े फ़ायदे आपको saanp ki kechuli से हो सकते हैं।